जब शारुक खान को देखकर हस पड़ी थी रानी मुखर जी फिर डारेक्टर ने रानी को ऐसे सिखाया था सबग ये किस्सा उस वक्त का है जब रानी और शारुक एक साथ एक फिल्म में काम कर रहे थे तो आखिर शाहरुख खान को देखकर क्यों हस पड़ी थी रानी और ये कौन सी फिल्म थी जिसके शूटिंग चल रही थी साथ ही फिल्म के डारेक्टर ने फिर रानी को क्या कहा था आए जानते हैं इस किस्से को एक दम डिटेल में दरसर शाहरुख के फिल्म वीर्जारा से जुड़ा एक किस्सा वाइरल हो रहा है ये कहानी रानी मुखर जी ने बंटी और बबली टू के प्रोमोशन के दौरान कपल शर्मा शो पर शेयर के थी रानी ने बताया कि वीर्जारा के सेट पर एक बार वो शाहरुख खान को देखकर हस पड़ी थी जिसके बाद फिल्म के डारेक्टर यश चोपड़ा ने उन्हें पूरी यूनिट के सामने डांट लगा दी थी देखिए फिल्म वीर्जारा में शाहरुख खान और प्रिदी जिन्टा ने लीड रोल्स किये थे फिल्म में रानी एक चोटी से रोल में नसरौई थी उन्होंने वीर के किरदार की वकील सामया सिदिकी का रोल प्ले किया था उनका रिलेशन्शिप कुछ बाप बेटी जैसा दिखाया गया था क्योंकि दोनों किरदारों की उम्र में काफी फासला था शाहरुख जहां एक बुजर्ग का रोल कर रहे थे फिल्म के बढ़ापे वाले सीन्स में उन्हें सफेद बालों में दिखना था शाहरुख और रानी के बीच एक सीन्स शूट किया जाना था जैसे ही शाहरुख अपना मेकप विगरा करके सफेद बालों के साथ सेट पर आए रानी उन्हें देख कर हसने लगी रानी को हसता देख शाहरुख भी हस पड़े रानी ने बताया था कि शूटिंग का समय था सब कुछ सेट था सीरियस सीन्स शूट होना था ऐसे में रानी को हसी ठी ठोली करते देख डारेक्टर यस चोपड़ा भड़क गये उन्होंने सेट पर सबके सामने रानी मुखर जी को पूरी तरह से डाट दिया इसके बाद सेट पर सरनाटा पसर गया इसी टेंशन वाले माहौल में फिल्म का वो सीन्स शूट किया गया जो कि फिल्म के मूड के हिसाब से बलकुल पाफेक्ट था इस फिल्म में शाहरुक और रानी ने अलग-अलग उम्र के किरदार निभाए थे मगर उन्होंने अपने करियर में कुछ-कुछ होता है कभी खुशी कभी गम, चलते चलते और कभी अलविदा ना कहना जैसे फिल्मों में हम उम्र केरदार निभाए हैं और दोनोंने साथ में खूब रोमांस भी किया है पराणी और शारू की जोड़ी को खूब दर्शक आज भी पसंद करते हैं बॉलिवूड की लेटेस्ट न्यूज, गॉसिप, फिल्म रिव्यूज, सॉंग रिव्यूज के लिए सब्स्क्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को और येस, डोंट फोगेट प्रेस्ट बेल इकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इन्फोमेशन आप बिलकुल भी मिस्ना करो